सिल्क स्मिता, विजे लक्समी वडल पती, 2 निसंबर 1907, 23 सितंबर 1906, जीने उनके स्टेज नाम सिल्क स्मिता के नाम से जाना जाता है, बारतिय फिलम अभी नेती थी जो मुख्य रूप से दक्सिनी बारतिय फिलमों में काम करती थी, ये फिलम उदोप में पहली बार 1989 में ब पनाड़ा और हिंदी बासाओं में 450 फिलमों में नजर आ चुकी थी, ये 23 सितंबर 1906, जीने के अपने अपार्टमेंट में मुझ पाई गई, ज़र देखने से ये आत्मा अथ्या ही प्रतित हुई, इसमिता ने अपना करियर अभीनेत्री के रूप में नहीं बलकी कलाकारो के टच अप के कारे करते हुए शुरू किया था, और बात में इन्हें अभीनेत्री के रूप में एक छोटा सा किर्दा मिल गया, इन्हें विनु चक्रवती जो फ्लॉर मिल के नीते सकते ने डून निकाला, उन्होंने इनका नाम बदल कर इसमिता कर दिया, और उनकी पतनी इन्हें अंगरेजी सिखाया और नुत्य सिखाने का विप्रबंद किया, लेकिन उन्हें एकी तरफ से किर्दार मिलने लगे और अपने पूरे करिया में उन्हें बस उसी तरह के ही किर्दार मिलते रहे, तेविस सितमबर 1906 को सिलिक ने अपनी साइडी अनुराधा से बात क कर रही थी, जो उससे परिसान कर रही थी, अनुराधान कहा कि वो अपने बच्चों को इसको छोड़कर उससे मिलने गई थी, तेविस सितमबर 1906 की सुबा को कुछ गट्टे के बाद इसमिता अपने चैन्ने के घर में मुद मिली, उसके बाद मोत का कारण अभी तक रहस्य यही बना हुआ है, कुछ के अनुसार उसने आत्मा अत्या की थी, क्योंकि वो अपने फिल्म निर्मान के कारण का भी परिशान थी, कुछ महीने के बाद पोस्ट अफ मोटम के नतीज़ के अनुसार उसकी मोत का कारण सरा पीना था 2011 में सिलक इसमिता के जीवन से पहरीत एक फिल्म जिसका नाव दर्टी पिच्चा था, एक का निर्मान हिंदी में एक ता कपू ने किया था, फिल्म का निदेशन मीडन लुथरिया ने किया था, और विधाबालन ने अभी ने किया इसमीता के जन्मा दिन पर फीलम को तमील और त्यलगू के इसके डब संसकारों के साथ इज़िच किया गया और इसे अनुकुर्समिक समीडी रिपोर्ट से पता चलता है कि सिर्क इसमीता का परिवार जिस पर फीलम आता लिए फीलम सिर्पूस नहीं है इसमिता के भाई भी नागा वारदा परसात ने दावा किया कि फिलम वो परिवारिक सहमत के भीना बनाया गया था दाव के बाद एकता कपूर ने तुरण 30 विक्चर्स के हमडे से अपना बयान बदल दिया यह सिर्ट समिता के जीवन पर आदाईद नहीं है